रूस युक्रेन युद्ध अब तीसरे विश्युद्ध की तरब बढ़ता दिखाई दे रहा है ये हम नहीं बलकि मौझूदा हालात इसकी बानगी कर रहे हैं जंग में पस्चिमी मुल्क पहले से ही युक्रेन की ढाल बने हुए है अब रूस के प्रचंड देवर के बाद यूरोपिये देशों में खलबली बढ़ती नजर आ रही है यही वज़ा है कि फ्रांस के बाद एक और नेटो का सबसे बड़ा सदस्य देश अब खुले तोर पर युक्रेन के समर्थन में उतर आया है जिसके चलते रूसी राजपती व्लादिविर पुतिन ने रूस और यूक्रेन के बीच आने वालों को खतरनाग धम की देडाली है रूस ने ब्रिटेन को कड़ी चेताव नी दी है उसने कहा है कि अगर यूक्रेन की ओर से रूस पर हमला करने के लिए ब्रिटिश हत्यारों का इस्तेमाल किया गया तो रूस यूक्रेन और उसके बाहर ब्रिटिश सेनने सुविधाओं और उपकर्णों पर हमला कर मूँ तोड जवाब देने की ताकत रखता है रूसी विदेश मंत्राले की ओर से रूस में ब्रिटिश राजदूत निगेल केसी को ये चेताव नी दी गई है रूस ने कहा कि ब्रिटिश राजदूत को आपचारिक विरोध के लिए बुलाया गया जब ब्रिटेन के विदेश सचिव डेविड कैमरन ने कहा था कि रूस के खिलाफ ब्रिटिश हथियारों का इस्तेमाल यूक्रेन खुद तै करेगा रूस पर हमला करने के लिए यूक्रेन के पश्चिमी चहयोगी देशों की ओर से दिये गए हथियारों को रूसी राजपती पुतिन लाल रेखा के तौर पर मानते हैं यही वज़ा है कि पुतिन पस्चिमी देशों को युक्रेन की मदद ना करने की चेतावनी देते रहे हैं। बावजुदिस के अमेरिका समेत यूरोपिय देश युक्रेन को भारी भर कम मदद पहुचा रहे हैं। इस कड़ी में बिटेन के विदेश सचिव डेविट कैमरन ने कीव का दौरा कर कहा था कि जिस तरहा रूस युक्रेन के अंदर हमले कर रहा है ठीक वैसे ही युक्रेन को भी अपनी रक्षा सुनिश्चित करने के लिए रूस पर पलटवार करने का पूरा हक है। इस पर रूसी विदेश मंत्राले ने कहा कि कैमरन का बयान लंबी दूरी की क्रूज मिसाइलों को कीव में ट्रांसफर करते समय बिटेन के अपने पहले दिये गए आश्वासनों का सीधे तोर पर खंडन करता है। जिसमें उसने कहा था कि किसी भी हालात में बिटिश सैन्ने साजो समान का इस्तेमाल रूसी इलाकों में नहीं किया जाएगा। ऐसे में डेविट कैमरन ने अपने देश को संगहर्ष में एक पक्ष के रूप में माननिता दे दी है। माना जा रहा है कि रूस केमरिन के बयानों को युक्रेन के पक्ष में और सैनने अभियानों में ब्रिटेन की बढ़ती भागेदारी के तौर पर देख रहा है। इस पूरे घटना करम पर ब्रिटेन की ओर से भी प्रतिक्रिया सामने आई है जिसमें ब्रिटेन ने इस बात से इंकार किया है कि ब्रिटिश राजदूत को समन किया गया था ब्रिटेन ने बताया कि रूस में ब्रिटिश राजदूत ने एक राजनेग बैठक के लिए रूसी अधिकारियों से मुलाकात की इसमें उन्होंने रूस के युक्रेन पर हमले पर कीव के लिए बिटिश समर्थन को दोहराया इस बीच डिफेंस एक्सपर्स ने अंदेशा जताया है कि आने वाले दिनों में रूस युक्रेन पर अपने हमलों को और तेज कर पश्चिमी मदद को नाकाफी बता सकता है गौर तलब है कि युक्रेन के साथ जंग के बीच रूस ने परमानू हतियारों के साथ सैनने अभियान की योजना बनाई है रूस का ये कदम ऐसे समय में सामने आया है जब पश्चिमी देशों ने रूस के खिलाफ टिपणियां की थी इसके अलावा रूसी बॉर्डर पर नेटो देशों की चल रही सबसे बड़ी ड्रिल के बाद रूस ने ये एलान किया है झेल रिल रूस श्रूस।